हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug 2023 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। गाइस, जो भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेने लेने जा रहे हैं या लेना चाह रहे हैं, तो मेडिकल की यदि आपको एक सरकारी सीट चाहिए तो सरकारी सीट पर जो competition है वो 40 स्टूडेंट्स पर है। मतलब 40 स्टूडेंट्स में से एक स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा, एक स्टूडेंट को सरकारी सीट मिलेगी। neet ug के लिए जो टोटल एप्लीकेशन है वो 21 लाख रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं या हो गए हैं। तो गाइज, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि प्राइवेट सीट के लिए क्या competition रहने वाला है, गवर्नमेंट सीट का क्या competition है, कितनी इनकी फ़ी लग-, फ़ी लगेगी और कितने स्टूडेंट जो है एग्जाम में बैठने वाले हैं, किस स्टेट में सबसे ज़्यादा competition रहेगा, इन सबसे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको neet ug से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे वो एग्जाम से रिलेटेड हो, result, cut off, counselling, official notice से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब देखिए गाइस, मैं आपको बता दूं कि neet ug के जो एप्लीकेशन फॉर्म थे, क्लोजिंग डेट आ चुकी थी। क्लोज होने के बाद वापस से एक दिन जो है विंडो ओपन कर दी गई थी, एप्लीकेशन फॉर्म एक्सटेंड कर दिया गया था, जिसकी वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने और फॉर्म फिल कर दिए। ठीक है, अब जो है टोटल जो सीट्स होगी, अगर आपको एक गवर्नमेंट सीट चाहिए मेडिकल की तो 40 स्टूडेंट्स में competition रहेगा और ये competition काफ़ी ज़्यादा बोला जाएगा, क्योंकि अगर हम बैच देखें तो 50 का 100 स्टूडेंट्स का इतने का ही बैच बनता है और उनमें से पूरे बैच में से एक या दो स्टूडेंट निकल रहा है, तो आप सोच सकते हैं कि competition कितना टफ है। ठीक है, तो neet ug के लिए जो रजिस्ट्रेशन है टोटल 20.85 लाख आ, बोला जा रहा है अप्रोक्स, तो 21 लाख आप मान सकते हैं कि इतना रजिस्ट्रेशन हुए हैं। तो गाइस, मेडिकल का जो ये एग्ज़ाम है देश का सबसे बड़ा एग्ज़ाम माना जा रहा है, क्योंकि इतने स्टूडेंट जो है किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के अंदर वैसे गवर्नमेंट जॉब में भी नहीं होते जितने स्टूडेंट्स ये mbbs के एंट्रेंस के लिए एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो देखिए, सबसे ज़्यादा अगर मैं competition की बात करूं तो सबसे ज़्यादा फॉर्म जो अप्लाई हुए हैं महाराष्ट्र स्टेट से हुए हैं। सेकंड नंबर पर यूपी स्टेट से फॉर्म सबसे ज़्यादा अप्लाई हुए हैं, तो सबसे ज़्यादा competition भी इन दो स्टेट्स में रहने वाला है। और जो सीटें होगी वो भी कंपेयर देन अदर स्टेट्स इनके अंदर सीटें ज़्यादा है। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं फुल इन्फॉर्मेशन।
neet UG 2023, neet UG के लिए 21 लाख रजिस्ट्रेशन बनी देश की सबसे बड़ी परीक्षा, बड़ा मेडिकल कोर्स का क्रेज। तो ये जो एग्ज़ाम है 7 मई को होने वाला है और एक सिंगल शिफ्ट में ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो mbbs जैसे मेडिकल की अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन के लिए होने वाले नीट एग्ज़ाम में एक रिकॉर्ड बनने वाला है। इस बार रिकॉर्ड 21 लाख दस हज़ार उम्मीदवारों ने neet ug एग्ज़ाम 2023 के लिए आवेदन किया है। इस लिहाज से इस बार neet UG सबसे बड़ी परीक्षा होगी। neet UG की जो परीक्षा है वो 7 मई को दोपहर 2 बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक आयोजित आयोजित की जाएगी और ये एग्ज़ाम एक सिंगल शिफ्ट में होने वाला है। neet ug 2023 के लिए बड़े आवेदन का स्पष्ट मतलब है कि स्टूडेंट्स के बीच मेडिकल की पढ़ाई का क्रेज बढ़ा है। एक्सपर्ट्स के अनुसार इसकी बड़ी वजह मेडिकल कॉलेजों कॉलेजों में बढ़ी सीटें हैं। पिछले कई वर्ष में देश में एम्स सहित दूसरे मेडिकल कॉलेज खुले हैं। इसके अलावा इंजीनियरिंग में दाखिले के लिए जे डबल ई मेंस और एडवांस जैसी कई लेवल पर होने वाली परीक्षाएँ भी स्टूडेंट्स को मेडिकल की पढ़ाई की ओर ले जा रही है। कुछ एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि इंजीनियरिंग जैसे कोर्स के स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट अब मेडिकल के स्टूडेंट्स के मुकाबले कम हो रहा है। मेडिकल स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ने की एक और वजह यह भी है कि मेडिकल में महिलाओं का परसेंटेज बढ़ा है। neet ug 2023 के लिए आवेदन की आखिरी तारीख 6 अप्रैल थी। neet ug परीक्षा के जरिए 660 मेडिकल कॉलेजों में दस एक लाख एक हज़ार तैंतालीस सीटों पर एडमिशन होंगे। इसमें से पचास हज़ार सीटें सरकारी मेडिकल कॉलेजों में है। इस लिहाज से देखते हुए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की प्रत्येक सीट के लिए 40 स्टूडेंट उम्मीदवार है। तो गाइज आप देख सकते हैं competition जो है काफ़ी ज़्यादा टफ रहने वाला है, तो अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। ज़्यादा टाइम आपके पास अब नहीं बचा है, ठीक है, 15 डेज़ का टाइम है, तो अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा खुद को। और कोई भी डाउट लगता है तो आप कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। और कोई भी गाइज ऑफिशियल नोटिस या लेटेस्ट अपडेट आएगी एग्जाम से रिलेटेड आपको इस चैनल के थ्रू अवेलेबल करवा दी जाएगी। इसलिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।